नमस्कारा हेलो एवरीबडी वेलकम टू अरहान इंटेटेन्मेंट मोची बाबू ए बोची बाबू ए बुची बाबू सना जो कि एक साउथ के उभरते डायरेक्टर्स में से एक है उन्होंने एक शौकिंग स्टेट्मेंट किया जिसके बाद ट्विटर पे एक तरह से कह सकत कि इंडिया वर्सेस पाकिस्टान या इंडिया वर्सेस चाइना वाले वार क्रियेट हो गया है यानि के रॉकिंग स्टार यश्ख के फैंस और अलू अर्जिन के फैंस के वीच में जो एक खमासान शुरू हो है वो खतम होने का नाम नहीं ले लेकिन साथ-साथ कुछ ऐसे फैंस भी है जैसे के मेरी तरह जिनको रॉकिंग स्टार याश और स्टैलिंग स्टार अलू अर्जुन दोनों ही पसंदे और दोनों ही की मुवीज वो सीब इसी वजह से देखते कि को उनको अल्टिमेटली एंटेटेंटमेंट मंगता है आप हम लोग इस वीडियो में यही कट्स देखें और उनको ऐसा लगता है कि दस केजेफ भी बन जाएगी ना तो एक पुश्पा के बराबर होगी अब इस बात में कितना दम है मुझे नहीं पता लेकिन केजेफ इस नॉट अ मूवी एनीमोर वो एक इमोशन है वो ओडियन्स के लिए किस लेवल की उसका हाइप होती है साउथ में उतनी हाइप नहीं होती है लेकिन इस वन अफ़काइंड मूवी केजेफ चैप्टर टू जिसको लेकर पूरे इंडिया में इवन जितने भी इंडियन्स जो बाहर रहते उनमें भी उतनी ही जादा है जितनी यहां के लोगों में तो आप किसी ऐसी मूवी को लेकर इतना बड़ा बयान देना स्टेटमेंट देना अपने आप में बहुत हिम्मत की बात है बहुत ही बड़ी बात है और अगर ऐसा नहीं हुआ तो उसके बाद बुच्ची बाबु की जो बोची फाड़ेंगे उसके बाद तो आपको पता है कि उसकी साथ क्या होगा उसको मतलब इतना ट्रोल करेंगे कि वो मगर फिर भी अगर बुच्ची बाबु की बात में जरा भी दम है और अगर वाक्य में पुश्पा इस लेवल किये तो जो फैंस या जो मूवी देखने जाएंगे उसका तो भाई 100% टिकेट वसूल हो जाएगा और रही सवाल बात के यार यह स्टेटमेंट देना चाहिए नहीं तो यह अगर हमारा कोई प्रोड़क्ट है और हम उसको अच्छी तरह से और बेचने जाते और वह प्रोड़क्ट अभी फिलाल मार्केट में एकदम गरम चल रहा है और उसकी सैलिंग को और भी ज़्यादा बढ़ाना चा किसी का तो शायद उसने मुवी देखा उसको उतनी जाद अच्छी लगी कि उसने यह बात बोल दी लेकिंग रॉकिंग स्टार याश के फैंस और अलोर्चन के फैन को एक चीज माननी पड़ेगी कि यह सारी कि सारी जोना मार्केटिंग स्ट्रेटीजी होती है तो इसमें फ और यह हुआ है इनके डारेक्टर के वज़े से इनकी पीछे की विजन की वज़े से और इनके स्वैक के वज़े से के इन्होंने अपने रोल को अच्छी तरह से निभाया और रॉकिंग स्टार याश की तो मैं एक ही जीस बोलूँगा कि भाई वह एक अकेला मंदा जिसने अपनी पूरी इंडिया के ओडियंस के सामने लेकिया है यह करनेडा इंडिस्ट्री को अगर जो उनके जो बड़े-बड़े स्टार्स है उससे भी जादा किसी ने फेमस किया फिलाल तो वह है रॉकिंग स्टार याश और यह चीज मुझे इस वीडियो में बोलने में कोई ह इंडिया के सामने उठाया है तो इसले रॉकिंग स्टार याश की तारीतों करनी बनती और प्रशांद नील सर्जु कि एक ऐसे विजनरी डिरेक्टर है हमारे इंडिया में कुछ यह से डिरेक्टर है जिनमें अब प्रशांद नील की एंट्री हो गई है जो एक मामूल इसी कहानी को भी एक सिंपल सी कहानी को भी एक बोलते हैं लाज कैनवस में एक ब्यॉंड इमेजिनेशन में प्रेजेंट करने वाले डिरेक्टर में से एक है और उन्होंने के साथ यही एक चीज़ किये अगर आप लोग देखो तो कितनी सिंपल से कहानी है लेकिन जो उसका एक् उसका सीब एक चोटा से टीजर था वो चोटा सा स्निक पिक था जिसमें जो बेग्राउंड मुजिक था बहुत अच्छा था अलु अर्जुन का जो गैट अप था वह बहुत अच्छा था और वह जो एक एक्मोस्पे लोग ने क्रियेट किया था उस जंगल का का वह काफी 10 KGF बनीगी तो वह एक पुश्पा होगी या 100 पुश्पा बनीगी तो एक KGF होगा आपको तब ही बताऊंगा तो बुच्ची बाबु ने जो सिच्वेशन को गरम किया है उसके उपर आपका क्या उपीन है ने वो मुझे कमेट सेक्स में जरूर बताना और आपको क्या ल मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें KGF चैप्टर टू पुश्पा आर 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 इन तीनों के बारे में हम लोग बात करेंगे क्योंकि तो रादे शाम के बारे मैं इसलिए बात नहीं करूंकि मेरे हिसाफ से जब तक रादे शाम रिलीज नहीं होती उस पर मैं कुछ भी बात ने करूं कि मुझे फिलाल काफिट डाउट फिल हो रहा भाई तूभी उनेस लेकिन प्रबास की जो आदी पूरुश है या सलार है या उसके लाओ दूसरी मूवी से उसको लेकर मैं 100% शूर हूं कि भाई वो बॉक्स अफिसर कमाल करेंगे लेकिन रादे शाम को लेकर मैं फुल टूडाउट में चल रहा हूं तो आप लोग यह भी कमेंट सेक्षेम बता दो कि आपका क्या ओपीने ने रादे शाम को लेकर तो बहुत सारी चीज़े वीडियो पुरा देखा है आप लोगों ने तो कमेंट जरूर करना और आप लोग बुच्ची बाबु की बा से वा सुरू ने बादे से वा सुरू ने बादे सिट भाई